हम ऐसी बहुत सारी चीजों के साथ बढ़े हुए हैं जिने हमने एक पल के लिए देखा होगा और फिर इग्नोर करके आगे बढ़ गए बिना ये जाने कि उनका वास्तवी कुछ देशिक क्या है चाहे वो जीन्स की एक्स्टर पॉकेट हूँ या टूथफेस्ट का कलर बार हर किसी के होने के पीछे एक कारण है यहां पेश है कुछ ऐसी चीजें जिनका इस्तिमाल आप नहीं जानते थी कीबोर्ड बंप्स कीबोर्ड सभी रंगों में आता है और इसमें इतने बटन हो सकते हैं कि आपको पता भी नहीं होगा कि उनका करना क्या है लेकिन ध्यान से दे देखिए और आप देखेंगे कि उनमें एक छोटा सा उभार यानी बंप है वो किसलिए है क्या यह कोई मैनुफेक्टरिंग में गलती है या अंधी लोगों के लिए ऐसा नहीं है यह दरसल यूजर की मदद के लिए बनाए गये हैं ताकि कीबोर्ड में देखे बिना भी व हर ट्यूब के अंत में एक कलरड बार होती है सालों तक लोग यह सोचते रहे कि यह सारे रंग टूथपेस्ट के इंग्रेडियंस को प्रदर्शित करते हैं लेकिन ऐसा नहीं है गरसल ट्यूब के अंत में यह कलरड मार्क सिर्फ मैनुफेक्टरिंग के उद्देश से रखा हैं तो आपने अपनी पॉकेट में वो छोटे सी बटन जरूर देखे होंगे जब शुरू शुरू में जीन्स को बनाये गया था तो उन्हें मेनली उस समय मजदूर पहना करते थे और उन्हें अक्सर नई जीन्स खरीदनी पड़ती थी क्योंकि यह पुराने वाले खुल ज हैं अगर आपके पॉट के हैंडल में छेद है तो इसका मतलब आपके पास इस बना बनाया चमच होल्डर है अब आपको खाना बनाते वक्त किचिन काउंटर में सामान ढूनने की जरूरत नहीं है बस चमच को उस हैंडल के छेद में डाल दीजिए और उसका उपरी हिस्सा पॉट के उपर जूलता रहेगा जो बाहर आते हुए सॉस को वापस पॉट में डाल देगा पैडलोक्स स्मॉल होल पैडलोक्स अलग-अलग साइस और रंगों में आते हैं लेकिन उनका एक ही परपस होता है चीज़ों को खुफिया तरीके से लॉक करके रखना अब उसे ज घर के बाहर इस्तेमाल कर रहे हैं साथ ही इसका इस्तेमाल लॉक की ऑईलिंग के लिए किया जाता है अगर उसमें जंग लग जाए तो टिक टैक लिड्स यह छोटे फ्लेवर्ड माउथ फ्रेशनर अकसर एक पारदर्शी प्लास्टिक की डिबिया में बेच जाते हैं जिसम प्लेट को खोलने से पहले बॉक्स को दाई तरफ टर्न करते हैं तो यह फीचर सिर्फ एक टिक टैक को बाहर आने देगा यह बहुत अरजीब फीचर है और लगबग हर कोई इसे इग्नोर कर देता है लिटल पॉकेट इन जीन्स हम जब से जीन्स पहन रहे हैं हमने देखा ह है कि हमारे पॉकेट में एक और छोटी पॉकेट होती है लोग यह मानते रहे कि यह पॉकेट टिकेट और सिक्के रखने के लिए यूज होती है लेकिन वास्तव में वह छोटी पॉकेट एक पॉकेट वाच रखने के लिए इस्तेमाल होती थी यह उस समय बनाए गई गई थ और जाहिर सी बात है सेलफोन भी नहीं होते थे लिटल होल्स इन कानवर्स शूज स्नीकर आइलेट्स वो छेद होते हैं जिनमें से आप अपनी जूतों के थ्रेड बांदा करते हैं पर शायद आपने नोटिस किया होगा कि कभी-कभी जूतों के अंदर कुछ एक्स्ट्रा इल रहते थे होल इन पेन कैप हम सभी पेन का इस्तिमाल करते हैं और कुछ की तो आदत होती है उन्हें चबाते रहना खासकर पेन के धकन को पर क्या आप जानते हैं पेन के धकन में एक ऐसा फीचर होता है जिसका उद्देशिव वो नहीं जो हम सोचते हैं बहुत सी लोग यह स इस छेद को सुरुप्षा के उद्देशि से रखा जाता है दम घुटने से बचाने के लिए यदि कोई धकन को निगल जाए और ये गले में फस जाए तो स्टेशनरी कटर नाइफ यूटिलिटी ब्लेट्स बहुत सारे साइज और रंगों में आते हैं आपने शायद अपने बॉक्स कटर के ब्लेट पे या यूटिलिटी नाइफ उन छोटी-छोटी स्कोर लाइन्स को नोटिस किया होगा आप जब चाहे अपने ब्लेट के एंड को तोड़ सकते हैं एक धारदार ब्लेट पाने के लिए ऐसा करने के लिए उसका कैप निकाल दीजिए ब्लेट को पीछे से बाहर निकाल लिए और उस कैप का इस्तिमाल करके उसके एंड को तोड़ दीजिए आपको किसी टूल की जरूरत नहीं है सिर्फ बैक कैप के एक स् उसकी जिये